अब बात करते हैं रणभूमी लाइफ की यूपी चुनाव के तीसरे दौर के मतदान के लिए आज प्रचार युद्ध थम जाएगा आप ठीक मेरे पीछे लगी एक घड़ी को देख सकते हैं जिसमें सुभा के आठ बच चुके हैं और दूसरे साइड आप देखेंगे प्रचार थमने में कितना वक्त बचा हुआ है 9 गंटे 69 मिनट और सेकेंड्स धीरे धीरे कम होते जा रहे हैं यानि कि आपसे ठीक लगभग करीब करीब 10 गंटे के बार प्रचार युद्ध थम जाएगा आज का चुना प्रचार सबसे खास होने वाला है क्योंकि आज दिगज यूपी के 16 जिलों की 69 सीटों पर अपनी पूरी ताकत जोकते हुए नज़र आएंगे इस चुनावी रणभूमी की सबसे तूफानी कवरेस कर रहा है वीपी गंगा जिन 16 जिलों की 69 सीटों पर आज सियासी शोर थमेगा उन सभी जिलों में हमारे रिपोर्टर्स मौजूद है लगातार दिगजों के बीज से हमारे समभादाता हर हलचल का अपडेट आप तक पहुचाएंगे और सीधे रणभूमी लाइव से हर एक तस्वीर हम आपको दिखाएंगे तो इस तूफानी कवरेस के बीच हर बड़ी ख़बर पर एवीपी गंगा की नजर बनी हुई है 20 फरवरी को मतदान होना है लेकिन बाकी पूरे सूबे में कैसा है सियासी माहौल राजनीती की हर हल चल अपने दर्चकों को हम दिखाएंगे आज शाम 6 बजे चुना प्रचार तीसरे चरण के लिए थम जाएगा यूपी में तीसरे चरण के लिए प्रचार का आज आखरी दिन है शाम 6 बजे प्रचार पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा जिसमें अभी करीब करीब 10 घंटे का वक्त है यानि कि सर्फ 10 घंटे ही है उन तमाम दिगजों के पास जहां पर तीसरे चरण में मतदान होना है 16 जिलों की 69 सीट है जहां पर प्रचार का शोर आज थम जाएगा यूपी में तीसरे चरण में 20 फरवरी को मतदान होना है प्रचार के अंतिम दिन दिगजों ने अपनी पूरी ताकत जोक दिया और आज पूरे दिन हर एक जिले से हर एक सीट से अलग अलग तस्वीरे आएंग आप तक पहुचाएगा 16 जिलों की 69 सीट है जहां पर तीसरे चरण में चुनाव होना है और करीब 626 प्रत्याशी है जो मैदान में उत्रे हुए हैं हर एक हलचल हम आप तक पहुचाएंगे अलग अलग जिलों में हमारे रिपोर्टर्स मौजूद है और वहां से वो एक एक अपडेट एक एक जानकारी आप तक पहुचाएंगे तीसरे चरण में 20 फरवरी को मतदान होना है जिसके लिए चुनावी शोर आठ पूरी तरीके से थम जाएगा